Hi everyone, welcome back to a new video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कनाडा जॉब वैकेंसी के बारे में। बहुत रेयर आती हैं इस तरह की वैकेंसीज, तो वीडियो को पूरी देखना और ताकि आपको पता चल सके कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं और कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है। और सबसे बड़ी बात, इसमें काम आपका फास्ट होना है। और ये है हॉस्पिटैलिटी डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है, leading leading restaurant and hotel के लिए है। इंडियन एंड कॉन्टिनेंटल कुसिन की चाहिए। कॉन्टिनेंटल शेफ मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट है इसमें टेन की, दस लोग चाहिए। और इंडियन शेफ में भी मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी दस लोगों की रिक्वायरमेंट है। सैलरी की बात कर लेते हैं तो सैलरी है इसमें कैनेडियन जो डॉलर है, ठीक है, उसके हिसाब से 1950 से लेकर 2200 डॉलर पर मंथ, ठीक है। प्लस इसमें ओवर टाइम भी रहेगा, फ्री फूड रहेगा और फ्री एकोमोडेशन रहेगा। क्योंकि होटल की जॉब है तो फ्री फूड और फ्री एकोमोडेशन ये तो ऑब्वियस सी बात है, ये रहता ही है। अब बात करते हैं कि ये कितने साल का work permit रहेगा आपका। तो ये रहेगा आपका दो साल का work permit, ठीक है। तो work permit visa है ये, कोई multi entry multiple entry visa नहीं है, ये है दो साल का work permit visa, ठीक है। Indian chef and continental chef दोनों की रिक्वायरमेंट दस दस है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। रहना खाना आपको मिल रहा है। प्रोसेसिंग टाइम की बात कर लेते हैं तो दो से तीन महीने में, वैसे हो सकता है ये दो महीने में हो जाए, पर आप दो से तीन महीने मान के चलो, इतना टाइम में ये काम हो जाएगा, ठीक है। और एक्सपीरियंस अगर जो इसमें देखें तो मिनिमम पाँच साल का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है, उससे ज़्यादा अगर आपका एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन इसका रेलेवेंट फील्ड में होना चाहिए आपका, जो सर्टिफिकेट या फिर सर्टिफिकेट हो आपके पास। इंटरव्यू होगा सीवी ऑब्लिक वर्किंग वीडियो, ठीक है। अ, सबसे पहले आपको सीवी और आपका वर्किंग वीडियो भेजना है, जिसके बेसिस पे आपका शॉर्टलिस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू वगैरह होगा, ठीक है। उसके बाद अगर एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट इसमें है 18 से लेकर 45 साल तक के लोग, 18 से 45 साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एडवांस इसमें एप्लीकेबल है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। शॉर्ट शॉर्ट है, दो से तीन महीने में आपका ये काम हो जाएगा, ठीक है। और ये LIMIA के साथ है, LIMIA अप्रूव्ड आपका जो है work permit visa ये रहने वाला है, तो इस बात का ध्यान रखना, ये आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक।
अब अप्लाई करने के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले तो आपको देखो इसमें पूछना पड़ेगा क्या सर्विस चार्ज। कनाडा की बात है तो आप सबको पता होगा इतना आसान नहीं है, जितने आप शेंगन वीज़ाज में पे करते हो उससे लगभग ये डबल ही रहता है, डबल मतलब ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो एक बार आप सर्विस चार्ज पूछ लेना मुझसे Instagram पे। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप जा सकते हो, और जिनके पास मेरा व्हाट्सएप नंबर है वो भी पूछ सकते हैं, केवल सर्विस चार्ज। बाकी आप हाँ मैसेज फॉर्मेट में ही करना, फॉर्मेट है नाम, फिर आप जिस जगह से हो, country applying for Canada and post जो भी हो, इंडियन शेफ या फिर कॉन्टिनेंटल शेफ, दो ही पोस्ट हैं इसमें। तो इन दोनों में से जो भी आप अप्लाई करना चाहते हो उसके हिसाब से आप पूछ लेना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप पे कर पाओगे या आप कहीं से अरेंज कर सकते हो या अफोर्ड कर सकते हो तो ही आप इसमें अप्लाई करना, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.